हेलो दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है शरण कुमार, आप देख रहे हैं Indian jugad tech. दोस्तों ये है 1 liner tech news का 22वां एपिसोड। तो आज फिर से मैं आप लोगों के लिए यहाँ पर कुछ एक tech news लेकर आया हूँ और आज पूरे दिन भर की जो भी tech news है वो आपको मैं काफी शॉर्ट में देने वाला हूं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना, ताकि मैं आप लोगों के लिए रोजाना ऐसी ही tech news लेकर आता रहूं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो।
दोस्तों आगे बढ़ने से पहले जो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन आपको नीचे दिखाई दे रहा है उस पर क्लिक कर दीजिए और जो साइड में घंटी का आइकन आ रहा है उसको भी दबा दीजिए ताकि आप पाएँ लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस सबसे पहले।
तो दोस्तों आज की जो पहली न्यूज़ आ रही वो यहाँ पर पैन कार्ड को लेकर आ रही कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने एक ऐसा फीचर प्रोवाइड किया है जिससे आप इंस्टेंटली अपना जो है पैन कार्ड नंबर प्राप्त कर सकते हैं। यानी कि बस आपको अपना आधार नंबर और सारी डिटेल्स वहां पर उनकी वेबसाइट पर फिल करनी है, उसके तुरंत बाद आपके मोबाइल पर आपके पैन कार्ड का नंबर आ जाएगा। और इसे बताया जा रहा है ई पैन कार्ड, यानी कि आप अपने आधार कार्ड के द्वारा ही अपना जो है पैन कार्ड जनरेट कर सकते हो, वो भी इंस्टेंटली। दोस्तों आज की जो सेकंड न्यूज़ आ रही है वो यहाँ पर आ रही है फेसबुक की तरफ से कि फेसबुक ने आज माना है कि वो आपका जो डेटा यानी कि अपने यूजर्स का जो डेटा है वो 52 कंपनीज के साथ में शेयर करे, यानी कि आपका डेटा जैसे सैमसंग, एप्पल, हुआवे या जो भी यहाँ पर बड़ी बड़ी कंपनियां हैं उनके साथ में शेयर किया जा रहा है। दोस्तों आज की जो नेक्स्ट न्यूज आ रही है वो यहाँ पर OnePlus 6 को लेकर आ रही है कि OnePlus 6 का एक नया वेरिएंट जो कि रेड कलर वाला वेरिएंट है वो यहाँ पर अवेलेबल हो गया अमेजन इंडिया पर। इसमें आपको 8 GB का रैम मिलेगा, 128 GB का इंटरनल स्टोरेज मिलेगा और इसका जो यहाँ पर कीमत रखा गया है वो 39,999 रुपये रखा गया है। दोस्तों अगली न्यूज़ यहाँ पर वीवो की तरफ से आ रही है कि वीवो ने चाइना में अपना नया स्मार्टफोन vivo ZI launch किया, जिसका प्राइस करीबन 16,500 रुपये है और इसमें आपको जो है स्नैपड्रैगन 636 वाला प्रोसेसर मिलेगा। यहाँ पर आपको 4 GB का रैम मिलेगा, 128 GB का इंटरनल स्टोरेज मिलेगा और इसमें जो आपको डिस्प्ले मिलेगा वो 6.2 इंच का full HD plus display provide किया जा रहा है 19:9 रेशो के साथ में। रियर में आपको 13 मेगापिक्सल प्लस में 2 मेगापिक्सल का कैमरा मिलेगा, जबकि फ्रंट में आपको यहाँ पर जो है 16 मेगापिक्सल का कैमरा मिलने वाला है। और बैटरी जो इस स्मार्टफोन में आपको प्रोवाइड की जा रही है वो 3260 mAh की प्रोवाइड की जा रही है। दोस्तों अगली न्यूज यहाँ पर आ रही है नोकिया की तरफ से कि नोकिया के जितने भी स्मार्टफोन फिलहाल नोकिया के द्वारा रिलीज किए गए हैं उन सभी में जो है एंड्रॉइड P का अपडेट मिलना स्टार्ट हो जाएगा अगस्त के स्टार्टिंग में। तो ये काफी अच्छी बात है नोकिया यूजर्स के लिए कि नोकिया की तरफ से उन्हें रेगुलर अपडेट्स प्रोवाइड किए जा रहे हैं। लेकिन कुछ ऐसे ब्रांड्स भी है जिनमें जो है आपको OS वाले अपडेट बहुत ही कम मिलते हैं, लेकिन नोकिया इस मामले में काफी अच्छा कर रहा है। दोस्तों अगली न्यूज यहाँ पर आ रही है सैमसंग की तरफ से कि सैमसंग ने आज जो है इंडिया में अपना नया smartphone Samsung Galaxy On6 launch किया है। फोन के स्पेसिफिकेशंस मैंने अलग से वीडियो बनाकर बता दिए हैं, तो अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा है फोन के क्या कुछ स्पेसिफिकेशंस है तो ऊपर आई बटन में क्लिक करके आप वो वीडियो देख सकते हैं। और फोन का जो प्राइस रखा गया वो 14,990 रुपये रखा गया है। दोस्तों आज की जो नेक्स्ट न्यूज आ रही है वो मोटोरोला की तरफ से आ रही है कि मोटोरोला अपना नया smartphone Motorola E5 Plus India में लॉन्च करने जा रहा है 10 जुलाई को। इस फोन की जो खासियत है वो है दोस्तों इस स्मार्टफोन की बैटरी जो कि आपको मिलने वाली है 5000 mAh की, लेकिन इसका जो प्राइस रहने वाला है वो यहाँ पर बताया जा रहा है कि करीबन इसका प्राइस आपको जो है 13,000 रुपये के आसपास पड़ सकता है। लेकिन देखते हैं कि जब इसे लॉन्च किया जाएगा तो इसका प्राइस कितना रहता है, क्योंकि फ़ोन के जो बाकी स्पेसिफिकेशन है वो इतने खास नहीं है। दोस्तों आज की जो नेक्स्ट न्यूज़ आ रही है वो BSNL की तरफ से आ रही है कि BSNL ने अपने कुछ डेटा प्लान यहाँ पर रिवाइज किए हैं। उनका जो 198 रुपये वाला प्लान चल रहा था अब उसमें आपको रोजाना 2.5 GB data मिलेगा, यानी कि BSNL आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा डेटा वाले प्लान्स लेकर आ रहा है। और इस 198 रुपये वाले प्लान की जो वैलिडिटी होगी वो 24 दिनों की होगी। लेकिन मैं आपको बता दूं कि BSNL का नेटवर्क मेरे हिसाब से तो इतना अच्छा नहीं है कि वहां पर आप जो है डेली का 2.5 GB data use कर पाएँ। साथ में दूसरा जो प्लान है वो 155 रुपये वाला रिवाइज किया गया है, इसमें अब आपको रोजाना 2 GB data मिलेगा, 17 डेज की यहाँ पर आपको वैलिडिटी मिलेगी। तो दोस्तों BSNL यहाँ पर प्लान्स तो काफ़ी अच्छे लेकर आ रहा है, लेकिन उसे यहाँ पर जरूरत है नेटवर्क सुधारने की। दोस्तों आज की जो अगली न्यूज़ आ रही है वो ट्राई की तरफ से आ रही है कि ट्राई ने कुछ इंडियन टेलीकॉम ऑपरेटर्स पर जुर्माना लगाया है। और दोस्तों ये जो जुर्माना लगाया गया है वो इसलिए लगाया गया है कि क्योंकि ये टेलीकॉम ऑपरेटर आपको अच्छी सर्विस प्रोवाइड नहीं कर रहे हैं, कॉल ड्रॉप वगैरह काफ़ी ज़्यादा हो रहे हैं, या आप कस्टमर केयर को वगैरह कॉल वगैरह करते हैं तो वहाँ पर आपको जो कॉल वगैरह नहीं लगती है, ये जो पॉइंट ऑफ इंटरकनेक्शन वाला इशू है, तो उन्हीं को लेकर ये जुर्माना लगाया गया है। और सबसे ज़्यादा जो जुर्माना लगाया गया वो यहाँ पर Jio पर लगाया गया है, करीबन 31 लाख रुपए का जुर्माना जो है Jio पर लगाया गया है। उसके बाद में जो है Idea पर करीबन 28 लाख रुपए का जुर्माना लगाया गया है। उसके बाद आता है यहाँ पर Airtel, 23 लाख का जुर्माना Airtel पर लगाया गया है। तो दोस्तों ये थी आज की कुछ एक tech news जो मैं आप लोगों के लिए लेकर आया। आशा करता हूँ आज का 1 liner tech news का ये एपिसोड आप लोगों को पसंद आया होगा। और रोजाना ही ऐसे ही tech news पाने के लिए आप अभी हमारे चैनल indian jugad tech को सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। धन्यवाद दोस्तों आज का वीडियो देखने के लिए।